स्टार प्लस के शो अनुपमा के आने वाल एपिसोड में हमें बहुत सारा हाई वोल्टेज ड्रामा और ट्विस्ट देखने को मिलेका जैसा कि शो के नए प्रोमो में हमें देखने को मिला कि अनुज और अनपमा एक दूसरे के साथ बहुत ही ज़्यादा खुश है और दोनों के बीच एक रोमांटिक सीक्वेंस देखने को मिला और पूरा शाह परिवार भी अनपमा के साथ है लेकिन तभी वहां तोशू आ जाता है और वो सभी को कहता है कि अब इस फैमली की सारे डिशिजन वो लेगा क्योंकि अब वनराज वहां नहीं है जिसे सुन सभी शौक हो जाते है और अनपमा तोशू की इंसल्ट करती है और उसे कहती है कि वो ये जिम्मदारी नहीं ले सकता जिसे सुन तोशू बहुत गुसा हो जाता है और अनपमा से कहता है कि अब वो देखे कि वो क्या करता है और तोशू घर पर पूजा रख रहा है जिसे सभी शौक हो जाते है और वो सबी को आकर बताता है कि वनराज अब वापस नहीं आएगा और अब इस घर का मुखियाफ तोशू है जिसे सुन बाद तोशू से कहती है कि जब तक वनराज जिन्दा है तब तक तोशू ये पगड़ी नहीं पहन सकता लेकिन तोशू जब अदस्ती बाग के हाथों से पगड़ी पहन लेता है और अब शो के आने वाले एपिसोड में ये देखना बहुत साथा दिल्चस्प होगा कि आखिर अनुपमा इन सारे प्रॉब्लम से कैसे लरपाती है टीवी सिरसे जूरी बागी सारी खबरों के लिए देखते रहें और सब्सक्राइब किजिए हमारे चैनल को